और अपने cpu की वारंटी अपने हाथ में रखो। देखो, आपको ना मेनली दो टाइप के यूजर्स मिलेंगे। एक वो जो कि cpu को सीधा डब्बे से निकालकर मदरबोर्ड में लगा के यूज करना स्टार्ट कर देते हैं विद स्टॉक या फिर आफ्टर मार्केट कूलर। फिर आते हैं मेरे जैसे खुराफाती एंथुजियास्ट लोग जो कि लिटरली cpu को नंगा I mean ihs remove करते हैं, फिर उस ihs को और इवन एंड स्मूथ बनाने के लिए lapping टेक्निक का यूज करते हैं, और फिर भी मन नहीं भरा तो ihs and चिपलेट्स के बीच में लिक्विड मेटल को लगा के तैयार करते हैं एक ultimate cpu। By the way, जिन भी लोगों को नहीं पता तो lapping टेक्निक से ihs के सरफेस को और इवन एंड स्मूथ किया जाता है to reduce the thermal resistance between CPU and CPU cooler and improve the thermal conductivity. अब आप पूछोगे कि ये सब तामझाम करने के बाद डिफरेंस कितना आया टेम्परेचर्स में, तो मेरे 5950x पे lapping and liquid metal application के बाद अराउंड 7 टू 8 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस आया, जिसमें से lapping का 2 टू 3 डिग्री सेल्सियस ही था। तो नॉर्मल यूजर्स को यही बोलना चाहूंगा कि इन एंथुसियास्ट शौक से दूर रहो।